हेलो class11 स्टूडेंट्स, आज हम लोग एक पोएम करेंगे जिसका नाम है चाइल्डहुड और पोएट हैं मार्कस नैटन। चलिए देखते हैं पोएम में जो है पोएट आपको क्या बताना चाह रहा है। When did my childhood go? Was it the day I ceased to be 11? Was it the time I realized that heaven and hell and heaven could not be found in geography and therefore could not be, uh, was that the day? देखिए, पोएम की शुरुआत जो है क्वेश्चन से होती है। क्या क्वेश्चन है? सबसे पहले पोएट ये सोचता है कि क्या उसका बचपन, कि कब उसका बचपन चला गया, कब उसका बचपन चला गया, क्या ये वो दिन था जिस दिन वो 11 वर्ष का हो गया था? क्योंकि आपको मालूम है कि 12 वर्ष के बाद तो फिर टीनेजर, टीनेजर शुरू हो जाता है ना, तो और या फिर उसको एडोलेसेंट भी कहा जाता है। फिर कवि को ये लगता है कि क्या ये वो दिन तो नहीं था कि जब उसे ये पता चला कि ज्योग्राफी की किताब में कोई स्वर्ग या नरक नहीं होता, ऐसी कोई जगह ही नहीं है, क्योंकि ज्योग्राफी की बुक में तो इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है, इसलिए ये एक काल्पनिक बात है। क्या ये वही दिन है जब कवि को वास्तविकता और कल्पना के बीच फ़र्क सीख गया था? When did my childhood go? Was it the time I realized that adults were not all they seemed to be? They talk of, talked of love and preached of love, but did not act so lovingly. Was that the day? और फिर दूसरे, जो दूसरा जो स्टैंजा है उसमें भी कवि एक प्रश्न पूछता है और वही पहले वाले पैराग्राफ का ही प्रश्न है ये। और फिर वो उसके जवाब में क्या कहता है? कहता है कि क्या ये वो वक्त तो नहीं जब मुझे, मुझ में ये समझ आई कि बड़े जैसा दिखते हैं वैसे होते नहीं। वे प्रेम के संबंध में बातें करते हैं, शिक्षा देते हैं कि सबसे प्रेम करना चाहिए, लेकिन वे खुद वास्तव में दिखावा करते हैं, यानी कि वो पाखंडी हैं, है ना। और क्या ये वही दिन था जब मैं ये आ, बड़ों के दोहरे चरित्र को जान गया था। क्या यही समय था जब उसका बचपन चला गया? मतलब पोएट का बचपन चला गया। When did my childhood go? मेरा बचपन कब चला गया? Was it when I found my mind was really mine to use whichever way I choose, providing thoughts that were not those of other people and uh, but my own and mine alone was was that the day? फिर वो कहता है थर्ड स्टैंजा में, पहले तो वही प्रश्न दोहराता है पहले वाली कि ये भी कवि दोहराता है कि क्या ये वही वक्त था जब कवि को ये एहसास हुआ कि उसका मन उसका अपना नहीं है और आ, नहीं उसका मन अपना है है ना? और कहता है कि found my mind was really mine मेरा जो मन है वो मेरा ही है और वो यह एहसास होता है उसको कि वह अपने दिमाग को जिस तरह से चाहे उस तरह से इस्तेमाल कर सकता है, उसके विचार उसके अपने हैं और उसे कोई प्रभावित नहीं कर सकता। और तब उसे अपनी पर्सनालिटी, अपनी सोच का ज्ञान हुआ। तो क्या ये वही दिन था जब उसका बचपन खो गया? क्या जब ये वही दिन था जिस दिन उसे ये समझ में आया कि अब उसका बचपन खो गया है? Where did my childhood go? अब यहाँ पर एक नया प्रश्न है। अभी तक तो आपने when did my childhood go सुन रहे थे, अब है where did my childhood childhood go. अब मेरा बचपन कहाँ चला गया? It went to some forgotten place that is hidden in an infant face, that's all I know. तो कहता है कवि कि मैं जानता हूँ, और ये प्रश्न जब पूछता है कि मेरा बचपन कहाँ चला गया, तो फिर उसे बचपन के खोने का पछतावा तो होता है, लेकिन साथ ही साथ उसे लगता है कि उसका बचपन एक दिन भू एक ऐसी भूली जगह पर खो गया है जहाँ से वो कभी वापस नहीं आएगा। फॉरगॉटन प्लेस, वहाँ से कभी वापस नहीं आ सकता। और जैसे पोएट अपनी बचपन की खोई मासूमियत को समेटना चाहता है और उसके पास बचपन की मीठी यादें हैं जो जल्द ही ख़त्म हो जाएंगी, तो पोएट के अकॉर्डिंग बचपन की मासूमियत बचपन तक ही रहती है और फिर धीरे धीरे ख़त्म हो जाती है। ठीक वैसे ही जैसे बचपन के ऊपर एक गीत आपने सुना होगा कि बच्चे मन के सच्चे, सारे जग के आँख के तारे, ये वो नन्हे फूल हैं जो सबको लगते प्यारे। और उसके साथ आगे एक पैराग्राफ है, बहुत ही दुनिया की सच्चाई बताने वाला एक पैराग्राफ है कि ज्यों ज्यों उनकी उम्र बढ़े, मन पर झूठ का मैल चढ़े, क्रोध बढ़े, नफरत घेरे, लालच की आदत घेरे, है ना। तो इस तरह से क्या होता है कि जो बचपन है वो कवि का जब खो जाता है तो उसे बहुत सारी बातें याद आती हैं कि वो कब खो गया, मुझे पता ही नहीं चला कि मेरा बचपन कहाँ चला गया, है ना? और बचपन एक बार चला जाता है तो वापस तो नहीं आता, है ना? तो ये तो है आपकी कविता। आगे हम देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखने की हैं। तो इस पोएम में राइम स्कीम तो वैसे नहीं दिख रही कोई भी। इमेजेस जहाँ तक है बहुत तरह की इमेज पोइट ने यूज़ की है। जैसे हेवन एंड हेल की इमेज, उसके बाद जो एक फॉरगॉटन प्लेस की इमेज है ना, इन्फेंट्स फेस, फिर love and preached of love so lovingly. तो इस तरह की इमेज जो है वो पोइट ने यूज़ की है कविता में अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए। और मुझे, मैं जहाँ तक मैं समझती हूँ कि आपको कविता ज़रूर समझ में आ गई होगी। और इसके साथ ही आप इसे लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। और दो तीन बार आप अगर इसको वीडियो को देखेंगे तो आपको कविता और अच्छे से समझ में आ जाएगी। और पोइट का नाम मार्कस नैटन है, याद रखिएगा, क्योंकि अक्सर पोएम का नाम लिखने, पोइट का नाम लिखने के लिए भी एग्ज़ाम में आ जाता है। और वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिए ताकि और दूसरे बच्चे भी इसे देख सकें और मेरा मोटिवेशन बना रहे। Thank you very much.